जय माता दी। आप सभी को चैत्र नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आप सभी को खुशियां दे। इस बार साल 2024 में चैत्र नवरात्रि की तिथि को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, तो आपको बताते हैं सही तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। सनातन धर्म में चैत्र नवरात्रि का विशेष महत्व है। साल भर में कुल चार बार नवरात्रि पड़ती है, जिसमें चैत्र और शारदीय नवरात्रि सबसे महत्वपूर्ण होती हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र नवरात्रि शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से प्रारंभ हो जाती है, जो कि नवमी तिथि को समाप्त होती है। इस दौरान माँ भगवती के नौ स्वरूपों की विधिवत पूजा की जाती है। मान्यता है कि इन नौ दिनों में माँ की पूजा करने से और व्रत रखने से व्यक्ति को हर तरह के दुखों से मुक्ति मिल जाती है, सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस बार पूरे नौ दिनों की नवरात्रि पड़ रही है और कोई भी तिथि कम या बढ़ी भी नहीं है। लेकिन इस बार नवरात्रि की शुरुआत साल के पहले सूर्य ग्रहण के साथ हो रही है, जो कि पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। और ये सूर्य ग्रहण दुनिया के जिन भी हिस्सों में दिखाई देगा वहां पर कुछ समय के लिए अंधेरा छा जाएगा। ऐसे में ग्रहण के साथ साल की शुरुआत होना बहुत ज़्यादा शुभ नहीं माना जा रहा है। ज्योतिषियों का कहना है कि इस बार नवरात्रि के साथ ही पूरे वर्ष भर लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता होगी। इस बारे में आप हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली सूर्य ग्रहण की वीडियो जरूर देखिएगा। इस बार चैत्र नवरात्रि प्रारंभ होगी 9 अप्रैल मंगलवार से और समाप्त होंगी 17 अप्रैल बुधवार को। 9 अप्रैल मंगलवार को प्रतिपदा तिथि रहेगी और कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर दो मिनट से दस बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। दोपहर का जो अभिजीत मुहूर्त है, जो कि शुभ होता है, सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। आप इन दोनों ही मुहूर्तों में से किसी भी मुहूर्त में कलश की स्थापना कर सकते हैं। अष्टमी तिथि रहेगी 16 अप्रैल मंगलवार को, नवमी तिथि रहेगी 17 अप्रैल बुधवार को और दशमी तिथि रहेगी 18 अप्रैल गुरुवार को। दशमी तिथि के दिन ही कलश विसर्जन और दुर्गा विसर्जन किया जाता है और जिन लोगों के यहाँ पर अष्टमी या नवमी तिथि के दिन कन्या पूजन होता हो, वो कन्या पूजन इन तिथियों में कर सकते हैं। चैत्र नवरात्रि में नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री, दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी, तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा, चौथे दिन माँ कुष्मांडा, पांचवें दिन माँ स्कंद माता, छठे दिन माँ कात्यायनी, सातवें दिन माँ कालरात्रि, आठवें दिन माँ महागौरी और नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। नवरात्रि का व्रत रखने वाले भक्तों को माँ दुर्गा के इन सभी नौ रूपों की पूजा नौ दिन तक करनी चाहिए, तभी व्रत का पूरा फल प्राप्त होता है। ये थी आज की वीडियो। इस बारे में और अधिक जानने के लिए हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली बाकी वीडियोस को जरूर देखिएगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर लीजिएगा, ताकि सारी वीडियोस आपको सही समय पर मिल सकें।